नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। Bihar Board की परीक्षाएं इस वर्ष फरवरी में शुरू होने वाली है। टाइम टेबल के अनुसार बारहवीं की परीक्षा जहां एक फरवरी से शुरू होगी, वहीं दसवीं की परीक्षा सत्रह फरवरी से शुरू होने वाली है। अब परीक्षा शुरू होने में कुछ ही दिन बचे हैं, इसलिए Bihar Board ने इस बार भी अपनी guidelines जारी की है। मगर इस बार Kovid-19 को ध्यान में रखते हुए guidelines में कई बदलाव किए गए हैं। Bihar Board ने अपनी परीक्षा केंद्रों पर इस बार होने वाली परीक्षा की नियमावली भेज दी है, जिसमें से कुछ मुख्य बातें इस प्रकार है। Kovid-19 को देखते हुए यह ध्यान रखा गया है कि छात्रों के बीच में परीक्षा देते समय उचित दूरी बनी रहे। इसके लिए परीक्षा कक्ष में प्रत्येक बेंच पर अधिकतम सिर्फ दो परीक्षार्थी ही बैठेंगे। परीक्षा केंद्र पर केंद्राधीक्षक परीक्षक को सुबह सात बजे सीट प्लानिंग के लिए आना होगा। हर दिन परीक्षा के पूर्व केंद्राधीक्षक द्वारा दंडाधिकारी की सहमति से परीक्षक को अलग-अलग कक्षाओं के निरीक्षण के लिए दिया जाएगा। गैर शिक्षक एवं अन्य को परीक्षक कार्य में नहीं लगाया जाएगा। जिन स्कूलों के परीक्षार्थी जिस परीक्षा केंद्र से संबंधित हो, उन स्कूलों के शिक्षकों को दूसरे विद्यालय में प्रतिनियुक्त किया जाएगा। परीक्षा के दौरान सभी परीक्षार्थी को मास्क पहनना अनिवार्य है। वहीं जूता मोजा पहनकर आने पर रोक रहेगी। जूता और मोजा पहनकर आने पर परीक्षा कक्ष में प्रवेश नहीं मिलेगा। परीक्षा के दौरान परीक्षार्थियों को परीक्षा कक्ष छोड़ने की तब तक अनुमति नहीं दी जाएगी जब तक कि उस प्रश्न पत्र की परीक्षा समाप्त नहीं हो जाती है। परीक्षा शुरू होने के एक घंटा पंद्रह मिनट या एक घंटा तीस मिनट प्रायोगिक और बिना प्रायोगिक विषय के लिए अलग-अलग समय, इसके बाद ही परीक्षार्थी को कक्षा छोड़ने की अनुमति मिलेगी। परीक्षार्थी को पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर देना है, इसके बाद विषयनिष्ठ प्रश्न का उत्तर देने के लिए उत्तर पुस्तिका दी जाएगी। बोर्ड की माने तो पचास फीसदी वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर देने के बाद ही परीक्षार्थी परीक्षा कक्ष से बाहर जा सकते हैं। आपको बता दें कि परीक्षा कक्ष के बाहर केवल शौचालय जाने की अनुमति दी जाएगी। एक बार फिर विषयनिष्ठ प्रश्न का प्रश्न पत्र वितरण होने के बाद परीक्षार्थी को कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इस संबंध में Bihar Board ने सभी केंद्राधीक्षकों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। परीक्षा प्रारंभ होने के पहले सभी कक्षा के बाहर निषेधात्मक सूचना भी लगाई जाएगी। परीक्षा संचालन के लिए प्रत्येक 25 परीक्षार्थी पर एक वीक्षक तैनात रहेंगे। चार वीक्षकों पर एक रिलीवर की व्यवस्था केंद्राधीक्षकों द्वारा की जाएगी। रिलीवर का काम यह होगा कि वे परीक्षा कक्ष के बाहर परीक्षार्थी पर नजर रखेंगे। इस बार हर केंद्र पर केंद्राधीक्षक और उप केंद्राधीक्षक के सहयोग के लिए सहायक केंद्राधीक्षक की प्रतिनियुक्ति भी की जाएगी। 500 परीक्षार्थी वाले केंद्र पर एक सहायक केंद्राधीक्षक और 500 से 1000 परीक्षार्थी वाले केंद्र पर दो सहायक केंद्राधीक्षक मौजूद रहेंगे, जबकि 1000 से अधिक परीक्षार्थी वाले केंद्र पर तीन सहायक केंद्राधीक्षक की नियुक्ति की जाएगी।
दोनों पालियों की ओएमआर सीट भी अलग अलग रंगों की होगी। द्वितीय पाली की परीक्षा पूरी तरह से अलग रहे और इसमें किसी भी तरह की गड़बड़ी ना हो, इसके लिए Bihar Board ने उत्तर पुस्तिका का रंग अलग अलग रखा है। प्रथम पाली की ओएमआर आंसर सीट और उत्तर पुस्तिका का रंग अलग होगा, जबकि द्वितीय पाली में इसका रंग अलग रखा गया है। बोर्ड के द्वारा इस तरह की व्यवस्था की गई है कि ताकि किसी भी प्रकार की गड़बड़ी ना हो। कोई अतिरिक्त उत्तर पुस्तिका या ओएमआर सीट परीक्षार्थियों को नहीं दी जाएगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।